नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए यूज़फुल वीडियो में। तो आज की ये जो वीडियो है वो सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं के लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाली है। जैसे कि आप सभी को मालूम ही होगा कि जो जांच टीम है वो अचौक आंगनबाड़ी केंद्रों पे जांच करने पहुंच रही है और जांच के दौरान जो गलतियां पाई जा रही हैं आप सभी को इस पत्र के दौरान दिखाने वाला हूं और सेविका सहायिकाओं को कुछ बेसिक जानकारी भी देने वाला हूं, जिससे कि जो जांच टीम है अगर आपके केंद्र पर पहुंचे तो आपको क्या करना है क्या नहीं करना है पूरी जानकारी आपके साथ शेयर करूंगा। वीडियो में आप लोग बने रहिए, वीडियो को आप लोग कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा। तो देखिए, अगर आपके आंगनबाड़ी केंद्र पर जो जांच टीम पहुंचती है तो आपको कुछ मुख्य बिंदुओं का ध्यान रखना है, जैसे कि सेविका सहायिका को ड्रेस कोड में रहना है, आंगनबाड़ी केंद्रों पर साफ सफाई रखना है, साथ ही साथ जो कोविड-19 का पालन है उसको भी करना है और जो आपको विभाग की ओर से पोस्टर वगैरह चिपकाने को मिला होगा तो वो भी आपको चिपका लेना चाहिए अपने आंगनबाड़ी केंद्रों पे। साथ ही साथ जो रसोई घर है, बर्तन है, उसकी भी साफ सफाई रखना है। और जैसे कि जो पंजी की बात है, सबसे पहले तो आपको वजन लंबाई पंजी अपने आंगनबाड़ी केंद्रों पर रखना है। अन्नप्राशन गोद भराई पंजी अगर आप लोग मेंटेन करते हैं तो काफ़ी बढ़िया है। साथ ही साथ जो भंडारण पंजी है वो भी अपने आंगनबाड़ी केंद्रों पर रखना है। गृह भ्रमण पंजी, THR पंजी और जो बच्चों की उपस्थिति पंजी है उसको भी आप लोग अपने आंगनबाड़ी केंद्रों पे ज़रूर रखिएगा। तो चलिए हम लोग इस लेटर में देखते हैं कि जो आंगनबाड़ी केंद्रों पे निरीक्षण हुआ है उसमें क्या क्या गलतियां पाई गई हैं। देखिए, ये जो लेटर है वो 8 फरवरी 2022 को जारी किया गया है। समाज कल्याण विभाग ICDS द्वारा ये लेटर जारी हुआ है, जिसकी संचिका संख्या है 615। यहाँ पे देख सकते हैं, सेवा में जिला प्रोग्राम पदाधिकारी औरंगाबाद। तो ये सिर्फ औरंगाबाद ही नहीं, राज्य के अलग अलग ज़िलों में जो जांच टीम है वो पहुंच रही है और जांच के दौरान क्या कुछ गलतियां पाई जा रही है नीचे आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और जो भी आंगनबाड़ी बहनें अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हैं वो भी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए बढ़ते हैं इस लेटर में आगे। देखिए, यहाँ पे इस लेटर का जो विषय दिया गया है, आंगनबाड़ी केंद्र संचालन में पाई गई अनियमितता के विरुद्ध कृत कार्रवाई कर अनुपालन निवेदन भेजने के संबंध में। यहाँ से आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। उपर्युक्त विषय के संबंध में कहना है कि दिनांक 4/1/2022 को राज्य स्तरीय जांच दल द्वारा आपके परियोजना के अंतर्गत निम्नलिखित आंगनबाड़ी केंद्रों का औचक निरीक्षण किया गया। तो देखिए, आंगनबाड़ी केंद्र मखमूलपुर 102, केंद्र का बोर्ड प्रमुखता से प्रदर्शित नहीं था। जो आपको बोर्ड दिया गया है केंद्र पे लगाने के लिए, वो बोर्ड प्रदर्शित नहीं था, यानी आंगनबाड़ी केंद्र के बाहर नहीं लगाया गया था। स्कूल पूर्व शिक्षा प्राप्त कर रहे पंजीकृत लाभुकों का नाम पंजी में दर्ज नहीं था। जैसे कि जो बच्चे स्कूल पूर्व शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं तो उनका जो नाम है वो उपस्थिति पंजी में उनका नाम दर्ज नहीं था। निरीक्षण तिथि तक सभी पंजी संधारित नहीं था। दिनांक 1/1/2022 से 3/1/2022 तक केंद्र संचालन सेविका द्वारा नहीं की गई, जिसकी पुष्टि सेविका द्वारा स्वयं की गई। कोविड-19 का निहित प्रावधान SOP का अनुपालन नहीं किया जा रहा है। नियमानुसार चयन मुक्त की अनुशंसा की गई है। तो देखिए यहाँ पे जो आंगनबाड़ी सेविका गलती की है कि 1/1/2022 से 3/1/2022 तक केंद्र का संचालन बिल्कुल भी नहीं किया गया था और इसकी पुष्टि सेविका खुद कर रही है। और देखिए जो कोविड-19 नियमों का पालन है उसको भी नहीं किया जा रहा था। इसके तहत जो नियमानुसार चयन मुक्ति है वो अनुशंसा की गई है, यानी चयन मुक्त भी किया जा सकता है। तो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को इस प्रकार की गलती नहीं करनी है। तो चलिए अब हम और आगे बढ़ते हैं इस लेटर में। इस वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिएगा तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी कि किस प्रकार से निरीक्षण किया जा रहा है और क्या क्या हमको अपने आंगनबाड़ी केंद्रों पे व्यवस्थाएं रखनी है। वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन जानकारी आपको कंप्लीट मिलेगी। देखिए अगला जो आंगनबाड़ी केंद्र पर निरीक्षण किया गया, पिलछी 2191 स्कूल पूर्व शिक्षा प्राप्त कर रहे पंजीकृत लाभुकों का दिनांक 1/1/2022 से उपस्थिति अप्राप्त, यानी कि जो बच्चों की उपस्थिति है वो उपस्थिति नहीं भरी जा रही है। THR पंजी में मात्रा अपर्याप्त है। केंद्र पर साफ सफाई नहीं है। निर्धारित मात्रा में सामग्री वितरण नहीं किया गया। चार्ट पोस्टर प्रदर्शित नहीं है। मेनू के अनुसार नाश्ता नहीं दिया गया। निहित प्रावधानों के आलोक में चयन मुक्त की अनुशंसा की गई है। तो इस आंगनबाड़ी केंद्र पर भी जो सेविका है, सहायिका है, उनको चयन मुक्त का अनुशंसा दिया गया है। और जैसा कि हमने आपको बताया कि जो रजिस्टर मेंटेन है, जैसे कि THR maintain रखना है, बच्चों की उपस्थिति मेंटेन रखनी है, साथ ही साथ जो हमने पोस्टर चार्ट की बात की थी वो भी प्रदर्शित नहीं है। तो इस प्रकार से गलतियां आंगनबाड़ी सेविकाएं द्वारा पाई जा रही है। चलिए फिर अगला जो केंद्र है उस पर देखते हैं। ये जो अगला केंद्र है करमाही 72 दिनांक 4/12/2021 से भंडार पंजी संधारित नहीं किया गया है। माह दिसंबर 2021 का THR वितरण नहीं किया गया है, परंतु पूरक पोषाहार भी नहीं दिया गया है। निहित प्रावधानों के आलोक में सेविका के मानदेय की कटौती की अनुशंसा की जाती है। जैसे कि इस आंगनबाड़ी केंद्र पे जो सेविका द्वारा गलती पाई गई है तो उनके मानदेय में कटौती की जा सकती है।
फिर इसके बाद अगला केंद्र है करमाही 2 182। सभी पंजियों के संधारण में सुधार की आवश्यकता है तथा कोविड-19 के मार्गदर्शिका का अनुपालन किया जाना चाहिए। फिर अगला जो केंद्र है तिवारी मोहल्ला 30, केंद्र पर 15 बच्चे उपस्थित हैं। क्रय पंजी सत्यापन हेतु कार्यालय में जमा किया गया है। सेविका द्वारा बताया गया कि केंद्र किराए की राशि का भुगतान नहीं किया गया है। वृद्धि निगरानी से संबंधित कोई भी पंजी उपलब्ध नहीं है। मोबाइल नहीं प्रस्तुत किया गया। सेविका द्वारा मोबाइल खराब होने की बात कही गई। कोविड-19 से बचाव हेतु किसी भी निर्देश का पालन नहीं किया जा रहा है। सभी पंजियों को संधारित कर केंद्र पर रखने, कोविड-19 के निर्देशों का पालन हेतु सेविका सहायिका को निर्देश दिया गया। तो इस प्रकार से निर्देश भी दिए जा रहे हैं कि आपको आंगनबाड़ी केंद्र पे जो कोविड-19 का पालन है उसको करना है, साथ ही साथ जो पंजी है उसको भी आंगनबाड़ी केंद्रों पे रखना है और उसके बाद जो वृद्धि निगरानी है उसको भी कंप्लीट करना है। फिर देखिए अगला जो केंद्र है तरार 05, निरीक्षण के क्रम में केंद्र पर मात्र 8 बच्चे उपस्थित पाए गए। केंद्र सार्वजनिक भवन यानी सामुदायिक भवन में संचालित किया जा रहा है। सेविका ड्रेस में उपस्थित नहीं है। सहायिका का पद रिक्त है। सेविका द्वारा प्रतिदिन केंद्र संचालन से संबंधित सामग्री घर से लाया जा रहा है तथा पुनः वापस लेके जा रही हैं। जैसे कि इन सेविका का जो केंद्र है सामुदायिक भवन में चल रहा है और जो सामग्री है जैसे कि रजिस्टर है, चाहे जो भी अन्य सामग्री है केंद्र संचालन से संबंधी, वो रोज़ अपने आंगनबाड़ी केंद्र में ले जाती हैं और फिर वापस अपने घर पे लेके रख देती हैं। सेविका द्वारा बताया गया कि सामान केंद्र पर सुरक्षित नहीं रहता है। मात्र निरीक्षण पंजी, सेविका सहायिका उपस्थिति पंजी और बच्चों की उपस्थिति पंजी ही उपस्थापित किया गया। केंद्र पर स्टॉक उपलब्ध नहीं है। असंतोषजनक स्थिति पाई गई। पेयजल एवं शौचालय की व्यवस्था नहीं है। और फिर जो अगला केंद्र है आंगनबाड़ी केंद्र अम्बेडकर नगर 32, केंद्र संचालित है। सेविका सहायिका उपस्थित है। कुल 15 बच्चे स्कूल पूर्व शिक्षा में उपस्थित हैं। वृद्धि निगरानी पंजी, भंडार पंजी, क्रय पंजी, टीकाकरण संबंधी पंजी केंद्र पर उपस्थित नहीं किया गया। जैसा कि हमने बताया आप सभी को कि वृद्धि निगरानी पंजी, भंडार पंजी, क्रय पंजी और जो टीकाकरण पंजी है वो केंद्र पर उपस्थित होना काफ़ी अनिवार्य है और ये पंजी उपस्थित नहीं होने के कारण सेविका सहायिकाओं पे कार्रवाई की जा रही है। पोषाहार बनाने की तैयारी की जा रही है। लाभार्थियों की सूची का प्रदर्शन नहीं है। केंद्र पर संचालित की जा रही योजनाओं से संबंधित जानकारी को प्रदर्शन करने की आवश्यकता है। बच्चों के बीच साफ सफाई की स्थिति असंतोषजनक पाई गई, जिसमें अनिवार्य रूप से सेविका सहायिका को ध्यान देने की जरूरत है।
अगला जो केंद्र है, आंगनबाड़ी केंद्र में ग्राम सभा का आयोजन है। उपस्थित लोगों एवं सेविका द्वारा बताया गया कि 10:30 बजे पूर्वाह्न में बच्चों को पौष्टिक लड्डू का वितरण कर छुट्टी दे दी गई है। आंगनबाड़ी केंद्र संबंधी बोर्ड नहीं पाया गया। केंद्र पर ग्राम सभा के कारण निरीक्षण से संबंधित कार्य नहीं किया गया। देखिए, जो केंद्र संचालन का टाइमिंग है वो 10 बजे से 2 बजे तक है, जिसके बीच आपको बच्चों को बुलाना है और पढ़ाना भी है। साथ ही साथ जो बच्चों को गर्म पका भोजन है वो भी बच्चों के बीच वितरण करना है। पौष्टिक लड्डू नाश्ते में जो भी मेनू के अनुसार देना है वो सभी कार्य आपको आंगनबाड़ी केंद्रों पे करना है। अतएव निर्देशानुसार निर्देशित किया जाता है कि आंगनबाड़ी केंद्र संचालन में बरती गई अनियमितता के परिप्रेक्ष्य में निदेशालय द्वारा पत्रांक 170 दिनांक 20/1/2017 एवं ससमय पर संशोधित दंड निरूपण मार्गदर्शिका के आलोक में दोषी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका एवं महिला पर्यवेक्षिका के विरुद्ध कृत कार्रवाई करते हुए एक सप्ताह के अंदर अनुपालन प्रतिवेदन निदेशालय को उपलब्ध कराया जाए। तो आप सभी लोग देख ही पा रहे होंगे कि ये जो केंद्रों का संचालन है किस प्रकार से किया जा रहा है। जिस भी परियोजना में जांच टीम पहुंच रही है तो वहां पे जो आंगनबाड़ी केंद्र की जो सेविका सहायिकाएँ हैं उनके द्वारा काफ़ी कुछ कमियां देखी जा रही है। तो आपको इन सभी कमियों को देखते हुए अपने आंगनबाड़ी केंद्रों पे सुधार कर लेना है। जैसे कि अगर आपके आंगनबाड़ी केंद्रों पे औचक निरीक्षण पहुंचती है तो सबसे पहले तो आप लोग घबराएं नहीं और जो भी निरीक्षण टीम आपसे सवाल पूछे वो उसका जवाब आपको बेझिझक देना है। और इन सभी तैयारियों के साथ अगर आप लोग आंगनबाड़ी केंद्र पर रहेंगे तो आप अच्छी सेविका मानी जाएंगी। तो हमारा यही मकसद था कि आपको पूरी वीडियो दिखाई जाए, जिससे कि जो सेविका सहायिका है वो इन बातों को ध्यान में रखते हुए आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन करे। तो बस आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो आप सभी को कैसा लगा आप हमें अपना सुझाव ज़रूर दें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।